आज का जो वीडियो आप देखने वाले हो ये अपनी क्लास का एक ओपन डिस्कशन Session है। इसमें रैंडम क्वेश्चंस के आंसर्स, प्रैक्टिकल मार्केट में ट्रेड एग्जीक्यूट करते समय या फिर प्रैक्टिस करते समय जो भी प्रैक्टिकल क्वेश्चंस होते हैं उनके क्वेश्चन आंसर्स हैं। कोई भी सेट टॉपिक नहीं कि इस टॉपिक के ऊपर हम डिस्कशन करेंगे। कोई भी क्वेश्चन आया तो उसके सवाल या फिर जवाब, पूरा वीडियो देखोगे तो ज़रूर कुछ ना कुछ आपके भी ऐसे क्वेश्चंस होंगे जो इस वीडियो के अंदर मिलेंगे आपको और उसके आंसर्स आपको मिलेंगे। सो आई होप कि वीडियो काफ़ी हेल्पफुल होगा आपके लिए। कोई भी Technique के ऊपर हम डिस्कशन नहीं किया, ये एक नॉर्मल डिस्कशन है, लेकिन फिर भी कई सारी चीज़ें हैं जो इस वीडियो के अंदर हमने बताई हैं। वीडियो देखिएगा, वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा। टेलीग्राम ग्रुप का लिंक डिस्क्रिप्शन में, आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। थैंक्स एंड स्टार्ट करते हैं। आज क्वेश्चन आंसर होंगे अपने ग्रुप में। कोई भी मन में क्वेश्चन है, किसी कॉन्सेप्ट को लेकर के डाउट है या चार्ट्स को लेकर के कुछ सवाल हों तो वो क्लियर कर लो। आज हमें जो कॉन्सेप्ट पढ़ाना है और नेक्स्ट वीक उसी की पूरी प्रैक्टिस होगी। तो आज का जो Session है सिर्फ एक डिस्कशन होगा, अपना नॉर्मल डिस्कशन। आप लोग अपने हैंड राइज कर दीजिए, अगर कुछ क्वेश्चन हो तो हैंड राइज कर दीजिए, हम माइक अनम्यूट कर देंगे, आप पुट अप कीजिएगा। प्रशांत माइक अनम्यूट कीजिए अपना। प्रशांत माइक अनम्यूट कीजिए।
Hello sir.
जी हाँ प्रशांत सर कहिए।
सर मुझे अ, वो कॉन्सेप्ट थोड़ा समझने का था कि हायर टाइम फ्रेम जो पॉइंट ऑफ एक्शन हम लोग जो मार्क करते हैं, फिर लोअर टाइम फ्रेम पे जो सपोर्ट ब्रेक या बोल रहे हैं, वो मुझे थोड़ा क्लैरिटी नहीं है उसमें, वो थोड़ा मुझे समझने का था।
हम्म। हम्म। आपके ग्रुप का क्या नाम है?
मेरा सितंबर फोर्टीन का।
अभी हमने आपसे ट्रेड करने के लिए बोला क्या?
नहीं, ट्रेड करने के लिए नहीं, अभी ट्रेड करने के लिए नहीं दिया मेरे को।
सितंबर फोर्टीन सितंबर। अच्छा, वीडियोस मिले आपको देखने के लिए?
हाँ, वीडियोस मिले, वही देख के मैं मुझे क्वेश्चन है क्योंकि मैं देखता हूँ कि जहाँ जहाँ वो सपोर्ट ब्रेक करता है तो पॉइंट ऑफ एक्शन से काफी नीचे जाता है, फिर आप जो एग्जीक्यूशन करते हैं वो एकदम पास में रहता है पॉइंट ऑफ एक्शन को, तो थोड़ा मुझे उसमें क्लैरिटी नहीं है, इसलिए समझ में।
अच्छा, वीडियोस पूरे थे? हम्म हम्म हम्म, ठीक है, ठीक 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 ठीक। आ, सबसे पहली चीज़ कि जितने वीडियोस हैं ना वो वीडियोस पहले पूरे कंप्लीट कीजिए।
Yes sir.
लोअर टाइम फ्रेम के जितने फॉर्मेट्स हैं उसको देखिए।
Yes sir.
मान लीजिए अभी हाइपोथेटिकली हम ये मान के चलते हैं कि आपने सारे वीडियोस देख लिए।
हाँ, मैंने देख लिए सर सभी वीडियोस।
नहीं, चलिए ठीक है। अब देखने के बाद के जो चीज़ें इस तरह से अ, मत करिए। हमने कहा था कि धीरे धीरे करके देखिएगा उनको, एक साथ इकट्ठे वीडियो आप देख लोगे तो फिर हो सकता है कि उसमें प्रॉब्लम्स हो। प्रॉब्लम्स इन द सेंस के कॉन्सेप्ट आपके मन में तो पूरे रहेंगे लेकिन उनकी प्रैक्टिस नहीं हो पाएगी। दो तीन कॉन्सेप्ट देखो तो पूरे हफ्ते फिर उसकी प्रैक्टिस करो, फिर नया कॉन्सेप्ट देखो, इस तरह से काम होगा।
जी।
फिलहाल। अब जैसे हमने डेली टाइम फ्रेम पर ये मार्किंग कर ली, एक ही रेजिस्टेंस हमने ड्रॉ कर लिया अपना। पास्ट में जाएंगे तो ये भी एक रेजिस्टेंस पॉइंट है पूरा यहाँ से।
जी।
अब हमें चाहिए कि हमें अगले दिन मान के चलिए शॉर्ट करना है, ये है ना, हमें शॉर्ट करना है इसके अंदर, एंजल वन के अंदर।
हाँ।
अच्छा, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर पहले हम आपको बताएं एक चीज़, ये रेजिस्टेंस है, सब लोग सुनिएगा इस बात को, ये रेजिस्टेंस है, प्राइस इस जगह पर गया। देखो ये पॉइंट ऑफ एक्शन जरूरी होता क्यों है? सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है अपना stop loss. Stop loss safe रहता है हमारे डे टाइम फ्रेम के पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर अगर हम लोग शॉर्ट कर रहे हैं, डे टाइम फ्रेम का जो पॉइंट ऑफ एक्शन है उसके नीचे अगर हम लोग बाई कर रहे हैं, तो स्टॉप लॉस आप लगाओगे इस वाले लेवल के नीचे अगर बाई कर रहे होंगे, और स्टॉप लॉस लगाओगे इस वाले लेवल के ऊपर अगर हम लोग शॉर्ट कर रहे हैं। तो इंपॉर्टेंट ये नहीं है कि आप एंट्री यहाँ पर ले रहे हो, इस जगह पर अपने पॉइंट ऑफ एक्शंस पर एंट्री लेना जरूरी नहीं है। आपके स्टॉप लॉस इस लाइन के ऊपर या इस वाली लाइन के नीचे हो, ये जरूरी है।
ओके।
प्रशांत समझ में आया?
जी जी।
मान लो कि हमें एंट्री यहां नहीं मिली, हमें एंट्री इस जगह पर मिली, इस केस में एसएल यहां पर रखो। एंट्री और स्टॉप लॉस के बीच की दूरी आपके मैनेजमेंट को बिगाड़े ना। अगर ये काम आपका हो रहा है, आप इससे सेटिस्फाइड हो, तो एंट्री अगर आपको यहाँ पर मिल रही है ना तो भी आप करोगे, बशर्ते स्टॉप लॉस यहाँ पर होना। जो आपका क्वेश्चन है कि एंट्री इस एक जगह पर होती है, कई बार आप देखते हो कि एंट्री हम यहाँ पर नहीं लेते, थोड़ा सा दूर हो जाती है, लेकिन जो स्टॉप लॉसेस हैं,
हाँ, लेकिन आपकी काफी क्लोज ही रहती है एंट्री आपकी तो।
हाँ, लेकिन जो स्टॉप लॉसेस है वो देखना ज़्यादातर हम डेली टाइम फ्रेम के लेवल के पास में ही रखते हैं। अब हम एंजल वन का चार्ट अपना ओपन है, अब ये डेली टाइम फ्रेम पर हमने मार्क कर लिया, अब हम लोअर टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर। सपोर्ट क्या होता है, जो भी आपने बताया कि लोअर टाइम फ्रेम पर सपोर्ट के ब्रेकआउट या रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट ये क्या होते हैं। सपोर्ट या रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट्स, आप एक चीज देखो, या तो कोई स्विंग है ना, या फिर कोई अपनी फिक्स्ड फॉर्मेशन, स्विंग बन रहा है, फिक्स्ड फॉर्मेशन हो रही है।
हाँ। ओके।
एक तीसरा सबसे इंपॉर्टेंट होता है नेकेड आई सपोर्ट या रेजिस्टेंस, आप निकाल दो सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लेवल, तीनों चीजें हैं एक ही। स्विंग्स क्या होते हैं कि आपको आपके पॉइंट ऑफ एक्शंस के पास में इस तरह के स्विंग्स दिख रहे हैं, है ना।
यस।
अगर इन स्विंग्स के नीचे हमें प्राइस जाते हुए दिखाई पड़ रहा है तो हम ये मान के चलते हैं कि यहाँ पर सपोर्ट्स के ब्रेकआउट हुए। फिक्स्ड फॉर्मेशन में क्या है, जैसे याद होगा आपको हमने कई सारी फॉर्मेशंस आपको बताई हैं।
ओके।
Just for example double bullish double bearish.
हम्म।
अगर आपको आपके पॉइंट ऑफ एक्शंस के पास में डबल बुलिश या डबल बेयरिश दिख रही हैं तो आप क्या करते हो, उसी एक जगह से आप अपना ट्रेड करते हो। लेकिन ये डबल बुलिश डबल बेयरिश करती क्या है कि ये भी हमको एक सपोर्ट ही निकाल करके देती है।
यस।
कई बार होता है डबल बुलिश डबल बेयरिश बंद हो रहा है, बट इस तरह के सपोर्ट्स नहीं होते तो हमें उनको अवॉइड करना पड़ता है, क्योंकि फॉर्मेशन है, कोई मैजिक तो है नहीं कि बनी और अपना काम हो गया।
फॉर्मेशन के बन जाने के बाद में उनके सपोर्ट्स के कंफर्मेशंस हो गए, रेजिस्टेंस के कंफर्मेशंस हो गए, अगर ये मिलते हैं हमको तो ये अच्छी बात होती है। समझ गया ना?
ओके।
तो ये क्या था?
जी जी।
स्विंग। ये क्या है? फिक्स्ड फॉर्मेशन। अच्छा, तीसरा होता है सपोर्ट और रेजिस्टेंस का लेवल। मान लो ना ही बना स्विंग और ना ही अपनी फिक्स्ड फॉर्मेशन बनी, बट प्राइस आपका कॉन्टिन्यूअसली उसी एक जगह पर रुक रहा है, फिर से गया फिर रुका।
हाँ।
यहाँ पर ना तो मदर कैंडल बन रही है, ना एससीएफ बन रहा है, ना बुलिश टॉप बेरिश टॉप बन रहा है, ना डबल बुलिश टॉप बेरिश बन रहा है, ना रेक्स लाइन फॉर्मेशन है, कुछ नहीं है, लेकिन प्राइस एक जगह पर बार बार सपोर्ट ले रहा है। क्या अगर ये सपोर्ट टूटा तो क्या हम लोग शॉर्ट कर सकते हैं? ये तीन चीजें होती हैं। कोई भी आप दुनिया की कोई मार्केट उठा के देख लो या दुनिया का कोई भी मेथड ऑफ ट्रेड उठा के देख लो, इन तीन के अलावा और कोई चौथा Technique होती नहीं है किसी भी ट्रेड में एंट्री लेने की। जो आपको क्वेश्चन था कि लोअर टाइम फ्रेम पर सपोर्ट के ब्रेकआउट या रेजिस्टेंस के ब्रेकआउट्स क्या होते हैं, this is called lower time frame support, support और सपोर्ट।
ओके। यस सर।
इसका जस्ट वाइस वर्सा कर दो तो वो रेजिस्टेंस बन जाता है, है ना।
जी।
अब फिर से एंजल वन पर चलते हैं, ये अपना एरिया है।
जी जी।
अब इस दिन हमें शॉर्ट करना है, ये तो तय है, है ना।
हाँ।
अब हमें क्या करना होगा, हम अपना सपोर्ट एरिया यहाँ पर फाइंड करते हैं, कोशिश करते हैं कि एक सपोर्ट हमारा बने इस एक जगह। अच्छा, आप यहाँ पर देखो, आपको कुछ फॉर्मेशंस भी दिख रही होंगी इस एक जगह पर। सिंगल कैंडल फॉर्मेशन भी लगभग लगभग बन रही है, 915 का लो भी है, और जिन फॉर्मेशंस की भी हम बात करें तो फॉर्मेशंस भी बन रही है, प्लस अपना सपोर्ट पॉइंट भी बन रहा है।
जी।
दूसरा आप देखोगे तो पूरे दिन का जो लो है, स्विंग लो, वो भी हमें यहीं पर दिख रहा है, और इस स्विंग का भी ब्रेकआउट हो रहा है। कोई एक ऐसा रीजन नहीं कि हम यहाँ पर ट्रेड नहीं कर देंगे। तो डेली टाइम फ्रेम पर एरिया हमने निकाल लिया, अभी लोअर टाइम फ्रेम पर आकर के आप काम करोगे तो इस तरह से आपको कंफर्मेशंस लेने होते हैं। अगर ये हो रहे हैं तो फिर आप ट्रेड एग्जीक्यूट कर दोगे, बेझिझक काम करोगे फिर। क्लियर है ना?
यस सर।
हाँ, देखो बहुत ज़्यादा कॉम्प्लिकेट करके हम बता नहीं रहे प्रशांत। आप कहिए कि वीएसए के बड़े बड़े कॉन्सेप्ट्स अगर हम आपको बताने बैठ जाए ना, तो सच्ची बता रहे हैं आपको पढ़ने में बड़ा मजा आएगा, हमको पढ़ाने में बहुत अच्छा लगेगा। लेकिन प्रैक्टिकल मार्केट में जाओगे तो यही लगेगा कि 100 पॉइंट्स अगर हमने आपको बताया ना तो 95% सिर्फ पढ़ने और पढ़ाने के लिए ही है, 5% ही है कि जो मार्केट में काम कर रही है। आप ये सारी चीज़ें पढ़ो, उसके बाद में कोई बुक उठाओ वीएसए की, आप देखो कि अरे वीएसए से रिलेटेड तुमको कुछ पढ़ाया ही नहीं गया। आप पढ़ के देख लो पूरी किताबें, जिसको चाहो उससे पूछ लो, समझ लो, लेकिन लाइव मार्केट में आओ, ज़मीन आसमान का फ़र्क होगा। बहुत एक्सपीरियंस के साथ हम आपको ये बात बोल रहे हैं, बहुत जेन्युइन बात हम आपको बोल रहे हैं, ये चीज़ हमने फील की है।
यस सर, सही है।
तो जो भी कॉन्सेप्ट्स हम आपको बता रहे हैं, अब इसी में मान लो हम 915 के ऊपर पूरी क्लास ले सकते हैं, है ना। उसके तो आप देख ही रहो कि डबल बुलिश डबल बेरिश के ऊपर पूरा एक वीडियो हमने आपको शेयर किया है ना।
Yes yes.
Single candle formation के ऊपर पूरा वीडियो हमने शेयर किया है, 915 325 के ऊपर पूरा वीडियो हमने शेयर किया हुआ है, सपोर्ट या फिर रेजिस्टेंस लाइंस या पॉइंट ऑफ एक्शंस के ऊपर पूरे हमने वीडियो शेयर किए हुए हैं। एक एक वीडियो है, उस एक एक वीडियो को हम लोग एक एक क्लास मान सकते हैं, लेकिन उसके सेंटर में क्या है, ये सारी फॉर्मेशन हमें इस तरह का एक सपोर्ट देती है।
जी।
अगर आप ये सपोर्ट ढूंढना सीख गए तो हो गया ना सब कुछ, सारी चीजें इसके अंदर इनबिल्ट है।
जी।
अब आप कहो कि हम एक एक कैंडल्स सारी चीजें हालांकि हमने बताई हैं, लेकिन ये उसका मर्जर होता है पूरा। इस तरह से उन कॉन्सेप्ट्स का यूज किया जाता है, ना कि नेकेडली कहीं पर भी फॉर्मेशन आपने देखी और आपने काम कर दिया, वहां पर आप मात खा जाओगे, वहां चोट लगती है। सारे कॉन्सेप्ट्स मालूम है, फॉर्मेशंस अप्लाई कैसे करनी ये मालूम है। अब उसका जो मेन फोकस है, जो मेन वैल्यू है, वो इस तरह से निकाली जाती है।
लेकिन इसमें लिक्विडिटी ट्रैप नहीं है, ये कैसे हमको समझ में आ जाता है?
आप काम
यानी कि
लिक्विडिटी वगैरह के लिए या फिर ट्रैप्स लाइक के,
भी मैं आपका एक वीडियो देख रहा था लिक्विडिटी ट्रैप।
हाँ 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 अ, पहली चीज तो एक काम करना, जो भी स्टॉक्स एफएनओ के अंदर है ना, उठाना वही, तो आपको ये चीजें फेस ही नहीं होगी।
हाँ।
दूसरा, लिक्विडिटी का एक अर्थ ये भी होता है, हम्म, ये हमारा एक एरिया है, ये हमने बता चु बता बता चुके हैं आपको हम। ये प्राइस यहाँ पर गया, बेशक ग्रीन कैंडल होगी अगर प्राइस ऊपर जा रहा है।
हम्म।
अच्छा, एक होता है कि प्राइस ऊपर तो गया बट वॉल्यूम्स नहीं आई, प्राइस वापस नीचे आ गया। फिर से प्राइस जब ऊपर जा रहा है और जैसे इसने आपके लेवल को टच किया, इसके अंदर क्या हुआ ना, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, है ना।
ओके।
यहाँ पर देखो लेवल से जैसे प्राइस आपका टच हुआ, वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए। ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट कैसे पहचानते हैं? हमारी लास्ट कैंडल, लास्ट कैंडल के ऊपर जैसे वॉल्यूम्स निकलती हैं, ये वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट होते हैं। वॉल्यूम्स को दूसरी लैंग्वेज में लिक्विडिटी बोला जाता है, मालूम होगा ये आप।
जी।
ये वही कॉन्सेप्ट है। अब हम देखते हैं कि हाँ, यहाँ पर एक लेवल तक या एक हद तक लिक्विडिटी ग्रैब हुई है। अगर हम लोग इस एक जगह तक काम करते हैं तो ये ज़्यादा बेनिफिशियल होगा। जो वीडियोस आपने देखे उसमें देखना एक चैप्टर नंबर टेन है, जिसमें एक सिंगल कैंडल फॉर्मेशन के बारे में हमने आपको बताया।
सिंगल कैंडल हाँ।
एससीएफ नहीं, एससीएफ के बारे में नहीं, एक सिंगल कैंडल जिसमें प्राइस अपने रेजिस्टेंस पर जाती है और वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाते हैं। एक वीडियो आपको मिलेगा, प्राइस आपका आपके सपोर्ट पर जैसे ही आएगा, यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो जाएंगे। अब प्राइस आपके मान के चलिए कि रेजिस्टेंस पर गया, प्राइस रेजिस्टेंस पर गया और यहाँ पर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए, है ना, ग्रीन कैंडल में।
हम्म। हम्म।
अब यहाँ पर अगर वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए तो फिर प्राइस को ऊपर चले जाना चाहिए ना। वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट करके ग्रीन कैंडल फॉर्म की है मार्केट ने, और उसी कैंडल को नीचे की तरफ अगर ये ब्रेक करा तो ये क्या होता है, मतलब कि रेजिस्टेंस पर तो इसने दिखा लेकिन बहुत भर के वॉल्यूम्स आई, लेकिन उस कैंडल का ब्रेकआउट नीचे की तरफ हो गया।
जी हाँ, मैंने देखा है वीडियो जिसमें वॉल्यूम हाई रहता है और एक रेड कैंडल उसका लो को ब्रेक करती है।
हाँ हाँ, वही उसी कॉन्सेप्ट की हम बात कर रहे हैं। तो जो आपने क्वेश्चन पूछा ये उसी से रिलेटेड है। अभी आपको समझ में आया होगा।
जी।
देखो वो उस तरह के वो शब्द हम यूज नहीं कर रहे, लेकिन चीज़ें तो सारी वही है। तो बहुत टेक्निकल टर्म्स में फंसोगे तो सिवाय कंफ्यूजन के कुछ आएगा नहीं। जो चीज़ें प्रैक्टिकल है ना, जो काम आएंगी, वो आपके हाथ में है, रख के प्रैक्टिस करो। एडमिनिस्ट्रेटर, यहाँ पर अपना नाम शुरू कर दीजिए आप।
राहुल सर।
जी कहिए।
नौशाद।
नौशाद साहब कहिए।
जी जी सर, वीडियोस को देख के कुछ क्वेश्चंस थे तो उनके बारे में अभी यहीं पे पूछ लिया जाए।
नहीं, वीडियोस को, वीडियो से रिलेटेड क्वेश्चन मत कीजिए। आपके अगर कुछ क्वेश्चन हो तो वो क्लियर कर लीजिए। <clears throat> वीडियो से थ्रू अगर उसके रिलेटेड अगर कुछ क्वेश्चन है तो वो कॉल पर हमसे डिस्कस कीजिएगा आप।
चलिए, उन्हीं के रिलेटेड है।
बाकी और अगर कुछ क्वेश्चन हो तो आप तो एक काम कीजिए, फिर आप फॉर्मेशन का नाम मत लीजिएगा, आप क्वेश्चन अपने पुटअप कीजिए।
नहीं, ऑफ कर सर।
अगर हमें लगेगा कि नहीं कॉल पर बात करेंगे तो फिर कॉल पर ही करेंगे। क्वेश्चन क्या है आपका?
मैं फोटोज भेज दूंगा सर, ऐसे नहीं, क्वेश्चंस लिख के भेज दूंगा मैं आपको, फॉर्मेशन के नाम के साथ में फोटोज में।
चलिए तब ठीक। हाँ हाँ ठीक। हाँ हाँ ठीक ठीक। कॉल कर लीजिएगा, कॉल पर बात कर लेंगे और फोटो सेंड कर दीजिएगा हमको।
ठीक है सर, शुक्रिया। ठीक है सर, शुक्रिया शुक्रिया।
धर्मेश साहब माइक अनम्यूट कीजिए।
हेलो।
जी हाँ धर्मेश कहिए।
हाँ, good evening sir.
Good evening, good evening.
Hello. Sir, twenty eight twenty eight तारीख को आपने आ, कुछ सिलेबस प्रोवाइड करेंगे बोले थे सर, अभी तक मुझे प्रोवाइड नहीं हुआ सर।
सॉरी, आपके ग्रुप का क्या नाम है?
सर सर अगस्त ट्वेंटी फोर।
नहीं, अभी आप लोगों को नहीं मिला है ग्रुप। आप लोगों को इस क्या है, एक सेकंड एक सेकंड एक सेकंड, इस वीक सिलेबस प्रोवाइड होगा।
हाँ हाँ सर, वही सो।
अच्छा अच्छा अच्छा,
सर अट्ठाईस तारीख को सर।
हम समझ गए समझ गए समझ गए। वो मैसेज आपके ग्रुप में हमें लग रहा है गलती से आया है, क्योंकि जिनको हमें प्रोवाइड करने थे सिलेबस हमने प्रोवाइड कर दिए हैं।
अच्छा सर, वही मैं सोच रहा था आप आ,
हम्म, आप लोगों को हम इसी वीक शेयर कर देंगे। हाँ, इसी वीक शेयर कर देंगे,
हाँ सर। Okay sir.
इसी वीक मिल जाएंगे। मे भी हो सकता है कल संडे पड़ जाएगा, मंडे तक मिल जाएगा। इसी वीक शेयर करेंगे।
हाँ सर, मैं okay sir, okay sir.
आशीष, मैं कम्यूट कीजिए।
नमस्कार सर।
नमस्कार आशीष साहब, नमस्कार, कहिए।
सर सबसे पहले तो अ, जो डिक्रीजिंग लोड का कॉन्सेप्ट है
हाँ हाँ हाँ।
उसमें आप बोलते हैं कि अगर मान लीजिए अ, दो डिक्रीजिंग लोड रेड वॉल्यूम बनती है रेड कलर में, तो हमें नेक्स्ट डे बाय करना है।
हम्म हम्म हम्म
सर अ, ये कॉन्सेप्ट आपने सेवनटीन को टाटा कम्युनिकेशन में सर इसको बाय अपने अपोजिट ट्रेड किया है इसका सर, तो वो समझना चाहता हूँ क्योंकि मैंने भी
हम्म बस समझ गए हम जो आप सुनिए, उस दिन क्या बना था, प्राइस एक्शंस किस तरह के थे। एक बड़ी सी ये कैंडल थी, इसके अंदर कई सारी कैंडल्स बनी थी, है ना, जो कि एक करीब ग्रीन कलर की कैंडल थी।
हम्म। जी सर।
इस ग्रीन कलर की कैंडल की वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट थे, बाकी सभी नॉर्मल कैंडल्स थी, कम कम वॉल्यूम्स जनरेट हो रहे थे। इस ग्रीन वाले कैंडल में वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे। फिर से नॉर्मल वॉल्यूम्स आने लगे, इस तरह की थी। अच्छा, उसके जस्ट दो दिन पहले एक ये कैंडल बनी जो कि ब्लैक कैंडल ही थी, फिर से एक कैंडल बनी जिसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हो गए थे, हम्म, ऐसे, है ना। और फिर से ग्रीन कैंडल, रेड कैंडल बनी थी जिसमें वॉल्यूम्स डिक्रीजिंग वे में थे।
जी।
हमने सपोर्ट के टूट जाने के बाद में शॉर्ट किया था, कुछ इसी तरह का प्राइस एक्शन था, एग्जैक्ट यही फॉर्मेशन था।
जी सर।
वो स्टॉक कौन सा था हमारा, स्टॉक का देखिए नाम हमसे मिस हो रहा है,
Tata communication.
Tata
Communication, C O M, Tata com.
नहीं, टाटा कंज्यूमर होगा शायद,
Consumer, हाँ सर, टाटा कंज्यूमर।
टाटा कंज्यूमर होगा। अभी चलेंगे चार्ट के ऊपर। तो यहाँ पर देखो, बहुत सिंपल लैंग्वेज में आप समझो कि जो मेथड्स, जिन मेथड्स की आप बात कर रहे हो ना, उसके अकॉर्डिंग क्या था, क्योंकि यहाँ पर तो डिक्रीजिंग लोज बन गए थे तो हमें क्या करना था, बाई। लेकिन साथ ही साथ हम देख रहे हैं कि यहाँ पर एक मदर कैंडल बनी है जिसमें कुछ इस तरह के प्राइस एक्शंस हो रखे हैं, प्राइस अपने सपोर्ट से ऊपर की तरफ भाग रहा है, बार बार ब्रेकआउट्स नहीं हो पा रहे हैं, क्लोजिंग नहीं हो पा रही, ये ऊपर की तरफ भाग रहा है यहाँ से। यहाँ पर भी देखो मदर कैंडल्स के ब्रेकआउट हुए जिसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे, डिलीवरी वॉल्यूम्स और क्वांटिटीज दोनों ही उठी थी। और यहाँ पर मतलब कि एक हमारी मास्टर कैंडल थी जिसके अंदर इतनी सारी कैंडल्स बन रही हैं, वॉल्यूम्स के लगातार यहाँ पर ब्रेकआउट्स हो रहे हैं बट प्राइजेस के ब्रेकआउट नहीं हो रहे हैं। हमें मौका अगर मिला ना तो ब्रेकआउट ट्रेड करने में ज्यादा मजा आएगा और मूव भी उस दिन ज्यादा बड़ा मिलेगा। बेशक यहाँ पर डिक्रीजिंग लोज बने लेकिन हम इसको बाई नहीं करते, क्योंकि इस तरह का जो ट्रेड रहता है ना, इसमें ब्रेकआउट में बड़ा मूव मिलता है। इसी वजह से हमने इसको ब्रेकआउट ट्रेड किया था, बाई नहीं किया था। दूसरा रीजन ये था कि ये वाली जो अपनी कैंडल थी, ये जो कैंडल थी और जिन डिक्रीजिंग लोज की आप बात करो, ये पूरी तरह से हमारी इस वाली कैंडल की रेंज के अंदर फॉर्म हुई थी। ये डिक्रीजिंग लोज आपको दिख रहा होगा, लेकिन गौर से आप देखोगे तो ये एक मदर कैंडल थी जिसमें वॉल्यूम्स के लगातार ब्रेकआउट हुए थे। तो हमने क्या किया था, हमने प्रीफर किया था कि हम इसे ब्रेक डाउन ट्रेड करेंगे, सिर्फ इसी वजह से हमने ब्रेक डाउन ट्रेड किया था। देखो चार्ट पर चलते हैं, टाटा कंज्यूमर, ये दिख रहा है आपको, ये देखो ये ग्रीन वाली कैंडल है जिसमें वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए थे।
जी।
यहाँ पर देखिए है ना ये मदर कैंडल, यहाँ पर देखो वॉल्यूम्स के ब्रेकआउट हुए, फिर देखो वॉल्यूम्स गिर रहे हैं गिर रहे हैं गिर रहे हैं, फिर यहाँ पर देखो एक बड़ी सी ब्लैक कैंडल बनी, फिर यहाँ पर देखो एक वॉल्यूम का ब्रेकआउट हुआ, फिर से यहाँ पर देखो डिक्रीजिंग बन गई। आप देखो ये भी एक तरह की मदर कैंडल ही है, बाकी दोनों की दोनों कैंडल्स हमारी इस मास्टर कैंडल की रेंज के अंदर आ गई। फिर से वही बात, अगर इस तरह का सपोर्ट आप देख रहे हो नीचे की तरफ टूट रहा है तो बाई की बजाय आप सेल प्रीफर करो, क्योंकि बार बार प्राइस हमारा इस एक जगह से सपोर्ट ले रहा है। अगर ये सपोर्ट टूटेगा तो आपको मूव इस वजह से हमने,
सर वो इंट्यूशन जो आ रहा था वो सेल का ही आ रहा था। जी।
हाँ
लेकिन अ, मतलब आप जो बोलते हैं ना फील करने वाली बात, वो मुझे आ रही थी पूरी हंड्रेड परसेंट की ये इसको शॉर्ट करना चाहिए, लेकिन वो रूल के अगेंस्ट जा रहा था तो, और फिर शाम को आपका शॉर्ट देखा तो <laughs> व्याकुलता बहुत बढ़ गई।
हम्म हम्म हम्म
मैंने कहा ये तो समझ नहीं आया ये सर ने सर क्यों किया है।
हाँ, हाँ, हम बहुत अच्छे से समझ रहे हैं, ये कंफ्यूजन वाला ही था। जब हम ये ट्रेड स्टार्ट अपना ट्रेड पुट ही करने वाले, तुम समझ गए थे कि इससे हो सकता है कंफ्यूजन कुछ लोगों के आए कि डिक्रीजिंग लूज बना फिर भी इसमें शॉर्ट हुआ, बाई क्यों नहीं हुआ, तो ये रीजन था उस दिन सेल करने का।
लेकिन वो रीजन है कि बहुत अच्छा वाला जो सपोर्ट टूटा है।
हाँ, इसी तरह का तो हम सपोर्ट आप लोगों से ब- कह रहे हैं, बार बार कह रहे हैं कि इस तरह के सपोर्ट्स फाइंड आउट करो, क्योंकि अगर इस तरह के आपने लेवल्स ड्रॉ कर लिए ना तो बहुत सारा काम, बहुत सारा इन द सेंस कि सेवेंटी टू एटी परसेंट काम आपका हो गया।
जी
एक डायरेक्शन बस हम लोग देख लें।
सर यहाँ पे पहुँचने में, जी जी सर, ये जो आप बता रहे हैं इस तरह के सपोर्ट या रेजिस्टेंस में पहुँचने में तो मुझे ऐसी कोई दिक्कत नहीं आ रही है।
हम्म।
यहाँ पे पहुँचना अ, मतलब थोड़ा एफर्ट डाल के मैं पहुँच जाता हूँ सपोर्ट या रेजिस्टेंस।
हम्म, हम्म,
जो आप वन आवर वाली बात बताते हैं, आवर टाइम फ्रेम वाली की प्रैक्टिस से और इस पे पहुँचना अ, इतना दिक्कत नहीं आ रही है।
हम्म, हम्म,
अ, जैसे आपने इंडिगो किया वहाँ पे भी मैं पहुँच गया था, इंडिगो को भी मैंने ट्रेड किया और इसमें भी पहुँच गया, और भी दो तीन ऐसे चार्ट थे अच्छे।
हम्म, हम्म,
लेकिन सर एग्जीक्यूशन में थोड़ी दिक्कत आती है एंट्री वहाँ पे अ, जो अ, समझने वाली चीज़ है कि हालाँकि थोड़ा बेटर हुआ है पिछले जो एक दो वीक से कि मतलब सपोर्ट रेजिस्टेंस जो है उसकी तरफ नजर जा रही है कि फॉलो कर रहा है, वो सपोर्ट प्रोटेक्ट कर रहा है या रेजिस्टेंस प्रोटेक्ट कर रहा है या कैंडल वाइज कैंडल रीडिंग, वो सब चीज़ें इंप्रूव हो रही हैं।
हम्म, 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 हम्म,
लेकिन वो कहीं ना कहीं वो थोड़ी सी एग्जीक्यूशन वो अ, बोलते हैं ना, या तो फोमो आ जाता है या फिर जब एकदम से एंट्री आती है, जैसे इंडिगो में आपने ट्रेड किया था, लेकिन मैं भी फिफ्टी थ्री पे ट्रेड करने वाला था उसको या प्राइस, लेकिन मैंने उसको सर आठ दस पॉइंट ऊपर ट्रेड किया कि मैंने सोचा रिट्रेसमेंट करूँ तो लेट एंट्री हुई, तो वो करना चाहिए या नहीं करना चाहिए अगर मिस हो गया
हम्म, हम समझ रहे हैं। हम्म, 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 हम्म। नहीं, अगर लेट एंट्री हुई तो अवॉइड कीजिए उसको।
तो? क्योंकि फिर वो मनी मैनेजमेंट खराब।
मूव करने के लिए भी तो समय चाहिए ना।
जी।
अब ऐसा तो है नहीं कि दो चार पाँच कैंडल छः कैंडल बनी और टारगेट मिल गया, हो सकता है मिल सकता है, लेकिन हम ये नहीं मान के चलते, हम एक जेन्युइन अपना व्यू लेकर के चलें कि डेढ़ दो घंटे कम से कम तो लगेंगे ही ना टारगेट तक पहुँचने में, तो उतना समय तो हो अपने पास।
तो सर अ, मतलब टारगेट हम लगा के रखें या फिर चार्ट को व्यू करना चाहिए?
लगा दिया करिए टारगेट, हम लगाना बता देंगे आपको। जैसे शुरुआत में देखो ब- अ, बहुत बड़े टारगेट्स लेकर के नहीं चलते हैं। शुरुआत में अपना पूरा का पूरा प्रेफरेंस ये रहता है, फोकस में रहता है कि हम जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करें उसमें मेरा स्टॉप लॉस सेफ रहे, और यही बड़ी बात है और यही मेन बात है।
जी।
टारगेट तो हम नहीं करें, हमें हमें नहीं चाहिए one is to four, one is to five नहीं चाहिए, हमें जहाँ अपना स्टॉप लॉस लेंगे वो स्टॉप लॉस मेरा सेफ रहे। अगर ऐसा कर लिए ना, अब बहुत आगे निकल जाओगे ना।
सर मैं हाँ नहीं, मैं मनी के पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं पूछ रहा हूँ, मैं उसको हैबिट को डेवलप करने के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ रहा हूँ।
थोड़ा थोड़ा करके क्वांटिटी वाइज कैलकुलेशन हम करेंगे, उसको कट कर सेवेंटी परसेंट एटी परसेंट हमने निकाल दिया। अब वन टू थ्री के लिए हम वेट करेंगे, वन टू थ्री पहुंचा, दस परसेंट हमने फिर निकाल दिया, वन टू फोर पहुंचा, फिर से दस परसेंट हमने निकाल दिया। ऐसा करते करते करीब चार सौ पाँच सौ हजार ट्रेड तक हम लगभग ट्रेड एग्जीक्यूट करते एम कि पहले ही दिन से वन टू फोर और फाइव निकाल दे।
जी जी।
नहीं, काम हम सारा वैसे ही करेंगे और हम आपको वन टू फोर तक ले करके जाएँगे। एक मन में सबसे पहले एक सेटिस्फेक्शन ये आ जाए कि स्टॉप लॉस सेफ है, जो शायद अभी तक मुश्किल हो रहा था। अगर ये दो काम हो गए, स्टॉप लॉस सेफ रह रहा, कर लिया आपने, मार्केट में बहुत अच्छा काम कर लिया। अब थ्री और फोर के लिए हम लोग काम करेंगे तो जितना भी डर है, जो फोमो रहता है, जो ग्रीड कभी कभी आता है, वो ख़त्म होने लगता है धीरे धीरे करके। हाँ, शुरुआत में ही वन इस टू फोर के लिए बैठे हुए हैं तो फिर डर लगेगा लगेगा। शुरुआत में इस चीज़ को थोड़ा सा हम अवॉइड करते हैं, जाएंगे बेशक वन इस टू फोर तक जाएंगे।
जी सर एक ये एंट्री रिट्रेसमेंट पर ही अभी हम प्रीफर करें या फिर अ, जो ब्रेकआउट एंट्री है उसको ले सकते
नहीं नहीं नहीं, एग्रेसिव एंट्रीज नहीं, रिट्रेसमेंट पर, प्रॉपर रिट्रेसमेंट पर। एग्रेसिव एंट्री में अगर आपका मैनेजमेंट नहीं बिगड़ रहा तो तो ठीक है, फिर आप अपनी क्वांटिटीज कैलकुलेट कर ले जा रहे हो स्पीड से, बिल्कुल एक या दो सेकंड पाँच सेकंड में, तब तो ठीक है।
रिट्रेसमेंट पर?
मतलब ऐसा ना हो कि अब रिस्क जैसे हम ले रहे हैं तीन सौ रुपये का, अब एग्रेसिव एंट्रीज में हमें ये तो नहीं मालूम है कि ना हमको एंट्री मिलेगी कितने पर, क्योंकि वो तो एग्रेसिव एंट्री है, हमें मार्केट ऑर्डर, मार्केट प्राइस पर पंच करना पड़ेगा ऑर्डर अपना, ऐसा ही होगा ना।
हम्म, जी जी।
अब मार्केट हमें कितना, कितने रुपए पर ऑर्डर देगी, अगर हमें ये नहीं पता तो फिर हम क्वांटिटीज भी तो कैलकुलेट नहीं कर सकते ना।
हाँ हाँ।
तो इसलिए रिट्रेसमेंट कुछ नहीं करता है, सिर्फ हमारे मैनेजमेंट को जिंदा रख, जो सबसे ज़रूरी बात होती है कि मैनेजमेंट बना रहे। बाकी और इसका कोई बहुत बड़ा महत्व नहीं है कि रिट्रेसमेंट होगा प्राइस तो एंट्री, बस वो हमारे मैनेजमेंट के लिए ज़रूरी होता है। और मैनेजमेंट बिगड़ा तो सारी चीज़ बिगड़ गई।
तो सर वो वो कभी कभी ऐसा फील आता है कि जैसे अ, एक ब्रेकआउट हुआ उसके बाद रिट्रेस होता है ना, तो अ, जब एग्जीक्यूशन का टाइम होता है तो ऐसा लगता है कि ये वीक तो नहीं होने लगा है, वो चीज़ सर माइंड में आ जाती है कभी।
हम्म। नहीं, कर दिया करिए, ट्रेड कर दिया करिए, एसएल नहीं जाएगा, कॉन्फिडेंस के साथ किया करिए। एसएल जाए भी तो चला जाए, हम अपने सिस्टम पर कर रहे हैं ना काम, बस इसी सिस्टम को तो सीख रहे हैं और उसी सिस्टम पर काम करने में डर नहीं होना चाहिए मेरे हिसाब से।
जी जी।
कॉन्फिडेंस के साथ ट्रेड करिए।
ठीक है। और सर आप ये जो अ, बताते हैं, कई बार आप बोलते हैं सर कि डिलीवरी वॉल्यूम होती है डिलीवरी, तो आप क्या उसको चेक करते हैं अ, जो आपने बताया था एनएससी पे जाके, एनएससी की वेबसाइट पे?
हम्म। एनएससी पर चेक करते हैं, एनएससी एनएससी पर।
अच्छा, या फिर कैंडल देख के भी समझ आ जाता है?
नहीं नहीं, कैंडल से तो क्वांटिटीज के ब्रेकआउट्स हमें दिख जाते हैं। डिलीवरीज अगले दिन उठी है नहीं उठी है ये हमें एनएससी की वेबसाइट से पता चलता है।
सर कोई भी ट्रेड है तो हमेशा पॉइंट ऑफ एक्शन के ऊपर या नीचे ही रखना है ना हमें, किसी भी हाल में उसको सर अ, मतलब अंदर शिफ्ट नहीं करना है अपने पॉइंट ऑफ एक्शन के।
हम्म। हाँ। नहीं नहीं, तभी वो सेफ रह सकता है।
सर स्टॉक सिलेक्शन का और थोड़ा सा ये था कि सब जैसे मान लीजिए हम जो चार्टिंग पे जाके सिलेक्शन को चूज कर लेते हैं अपने स्टॉक, तो बहुत सारे चार्ट आ जाते हैं।
हम्म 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 हम्म
तो सर अ, मतलब सेलेक्ट करने में, वहां तक पहुंचने में, जो हमारे मेन दो तीन चार्ट हैं वहां तक पहुंचने में तो उतना एफर्ट लगता है कि सर अ, बहुत डीपली एनालिसिस करने के लिए तो बहुत टाइम देना पड़ता है।
हम्म।
तो यही मेथड है या कुछ और करना चाहिए?
नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल यही मेथड है। ये काम कोई रोबोट नहीं कर सकता, ये हमें ही करना पड़ेगा और ये ज़रूर करना पड़ेगा।
मेरे पास देखो इतने सारे चार्ट्स हैं, ज़्यादातर तो आप देखोगे कि हम seventy percent of the time हम यही स्टॉक्स ट्रेड करते हैं जो मेरी वॉच लिस्ट में ऐड है, seventy percent of the time. कई बार ऐसा होता है कि यहाँ पर हमें मौका नहीं मिलता, जैसे टाटा कंज्यूमर वगैरह है, है ना, ये सब फिक्स्ड स्टॉक्स हैं, इनको तो हमें देखना ही देखना होता है।
हाँ।
अब दूसरे जैसे स्कैनर्स हमने जो भी शेयर किए हुए हैं, स्कैनर से कई सारे स्टॉक्स आते हैं। मान लो आपके पास दस, पंद्रह, बीस स्टॉक्स हैं, तो उन स्कैनर्स में से स्टॉक्स को शॉर्ट करने के लिए शॉर्ट लिस्ट करते हैं जब स्टॉक्स को, तो हमें उसमें से इस तरह का प्राइस एक्शन देखना पड़ता है। तो अगर आपके पास पंद्रह बीस स्टॉक्स आए हैं ना, तो उसमें से पंद्रह स्टॉक्स तो बिल्कुल आप देखोगे और वो रिमूव हो जाएंगे आपकी वॉच लिस्ट से।
जी जी।
वॉच लिस्ट से शॉर्ट लिस्ट करने पड़ते हैं स्टॉक्स।
हाँ।
जब हमने शॉर्ट लिस्ट कर दिया तो फिर उसको एक्शन लिस्ट में हमें ऐड करना पड़ता है। एक्शन लिस्ट में तो बहुत कम स्टॉक्स आते हैं, एक या दो या तीन ही स्टॉक्स आते हैं, तो कोई बहुत बड़ी बात नहीं है स्टॉक्स।
हाँ हाँ। सर वो चीज़ इम्प्रूव हुई है।
हम्म।
सर वो चीज़ जो आप बता रहे हैं वो हुआ है इम्प्रूव। पहले क्या सारे मिक्स हो रहे थे, फिर मतलब उसको अलग वॉच लिस्ट में डालना शुरू किया तो वो तो मतलब सिस्टमेटिक हो रही है वो चीज़।
हम्म, हो जाएंगे। देखो एक चीज होती है अ, आशीष के प- आप कोई भी प्रोफेशन उठा लो, छोड़ दो ट्रेडिंग को थोड़ी देर के लिए, अ, हर प्रोफेशन में एक चैलेंजिंग ब्रेकर होता है, कोई भी हो। आप प्रॉपर्टी डीलर हो, प्रॉपर्टी डीलर्स का चैलेंज, सबसे बड़ा चैलेंज क्या है?
सेल करना।
लैंड, हाँ, कस्टमर्स लेकर के आना चैलेंजिंग काम है। अब आपके इसमें तो बहुत दिक्कत होती है, बहुत प्रॉब्लम होती है, वो कस्टमर्स कहाँ से आएंगे जो प्रॉपर्टीज में हमारे इन्वेस्ट करें या फिर हमारी प्रॉपर्टी परचेज करें या परचेज करने में हमारी मदद करें, है ना। तो वो जो बायर्स होते हैं ना, वो लाना सबसे बड़ा चैलेंजिंग काम होता है। आपने हर हर प्रोफेशन में, अब आप मान लो कि अ, अब हम आपको ऐसे मतलब तमाम एग्जाम्पल भरे पड़े हैं। आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर हो कंप्यूटर्स में, तो सॉफ्टवेयर्स में मान लो कोई अगर इशू आया तो पता है ना, उस इशू तक पहुंचना एक चैलेंजिंग काम होता है कि अगर ये एरर आ रहा है तो क्यों आ रहा है।
जी। हाँ जी जी बिल्कुल।
वो उस,
मैं समझ गया सर जो आप कहना चाह रहे हैं। हाँ।
हाँ, उस जगह पर पहुंचना मुश्किल है। ठीक, उसको तो, एक बार समस्या हमारे सामने आ गई तो सही करना इतना अ, मुश्किल नहीं है। वो हो सकता है आप एक घंटे की मेहनत में खत्म कर दो सब, लेकिन दो दो तीन तीन दिन चले जाते हैं कि एरर आ क्यों रहा है, बार बार क्यों आ रही है, सारी कोडिंग्स हम चेक करें, हमसे तो अ, सब कुछ ठीक दिख रहा है, फिर भी ये एरर क्यों आ रहा है।
हाँ।
कोई भी आप फील्ड उठा लो, एक चैलेंजिंग ब्रेकर होता है अपनी फील्ड का, ये है।
हम्म। नहीं सर ऐसा नहीं है कि वो वो कोई बर्डन लग रहा है, मतलब जस्ट मैं पूछना चाह रहा था कि क्या पता कोई और ऑप्शन है, लेकिन उसको करने में मतलब उस जर्नी से जाने में फील आता है, अच्छा कॉन्फिडेंस भी आता है कि अ, मतलब उतनी चीजों को देख के कहीं ना कुछ कुछ पकड़ में आ जाती है नई चीज।
हम्म, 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 हम्म,
तो एंजॉय होती है सर वो जर्नी। मतलब अब मान लीजिए अगर तीस पैंतीस चार्ट आ गए हैं सामने, उसमें से पाँच सात को सेलेक्ट करके इन जो आपने बोला कि एक्शन वॉच लिस्ट में लगाना और फिर उन्हीं के ऊपर नजर रखना अगले अ, दो घंटे या जो भी मतलब एक बजे तक का टाइम आपको बता रखा है, तो वो काफी मतलब एक अ, एटलीस्ट एक आपने ना एक वो पकड़ा दिया सिस्टम की ऐसे भटकने वाला काम नहीं है।
हम्म, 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 हम्म,
अब नौ पहले तो क्या था कि नौ पंद्रह पे ही मार्केट को देख लेते थे, अरे ऊपर गया नीचे गया, अब बाय कर लो सेल कर लो।
हाँ। हाँ, हाँ,
<laughs> अब वो वाली चीज हट गई है तो वो क्या बड़े इत्मीनान से रहते हैं।
ये और बेटर होगी। हम्म, कहिए कहिए।
जी यही कह रहा था, मतलब वो काफी अच्छा हुआ।
ये और बेटर होगी, देखिएगा आप जैसे जैसे काम करते चले जाओगे ना, ये चीज़ें और बेहतर होती चली जाएंगी, फिर इतना मुश्किल नहीं लगेगा।
और सर लास्ट टू ट्रेड में मतलब मतलब जहां तक मैं पहुंचा था दो चार्ट तक दो ट्रेड तक, तो आप देखा कि सर आपने वही ट्रेड दिया है तो बहुत मतलब मुझे तो बहुत खुशी हुई कि मैंने कहा इतना जल्दी अगर वहां तक पहुंच गए तो हो सकता है कि फ्यूचर में अच्छा कुछ हो ही जाएगा।
हम्म, हम्म, होगा, विश्वास रखिए होगा। साथ ही साथ हम लोग स्विंग ट्रेड्स भी करेंगे, है ना। स्विंग ट्रेड से एक्चुअली क्या होता है ना कि दाल रोटी चलती है अपनी, वहाँ से फिक्स्ड इनकम आती रहती है, तो आपके हाथ में आपकी जेब में कुछ पैसा बना रहेगा।
जी
एटलीस्ट इतना रहेगा कि आपने वहाँ पर दस हज़ार या बीस हज़ार रुपये डाल दिए, तो वहाँ से जो भी हज़ार दो हज़ार रुपये आपने वापस उसको री इन्वेस्ट कर दिया।
हाँ।
तो इससे ये रहता है कि एक फेस जो हम लोगों ने या ज़्यादातर लोगों ने मार्केट का देखा है कि वो हमेशा रेड करती है आपके पोर्टफोलियो को, आपके प्रॉफिट या लॉस स्टेटमेंट्स को रेड करती है।
हम्म,
तो वो जो पॉइंट ऑफ व्यू होता है मार्केट को देखने का नजरिया ना, वो चेंज होता है। तब समझ में आता है कि नहीं, यहाँ पर सिर्फ नुकसान ही नहीं होता, प्रॉफिट भी होता है, बस काम करने के तरीके में फ़र्क है। अब हम कहिए कि सिर्फ और सिर्फ आपको इंट्राडे बता, तो नहीं, ये गलत बात है। करेंगे स्विंग भी, हम लोग स्विंग ट्रेड्स भी बताएंगे, स्विंग्स करना, उससे काम अपना चलता रहेगा, और इधर इंट्राडे की प्रैक्टिस हम लोग जैसे कर रहे हैं वैसे करते रहेंगे।
हाँ।
बैलेंस बना रहता है, पता है, वरना पागलों की तरह सिर्फ यही कर रहे हो और यही करते रहे। अभी तो पैसा नहीं है मेरे पास, कम पैसा है, इंट्राडे करते हैं, जब ज़्यादा पैसा आ जाएगा तो इन्वेस्ट करेंगे, तो फिर वो ना ही तो कभी ज़्यादा पैसा आता है और ना ही कभी आप इन्वेस्टमेंट कर पाते हो और ना ही कभी इसमें सक्सेसफुल हो पाते हो, क्योंकि फिर वो पैसे की एक जो प्रेशर होता है वो हमेशा आपके दिमाग में बना रहेगा। शुरुआत में अच्छा लगेगा, लेकिन धीरे धीरे फिर ये बहुत हार्ड फील देने लगता है।
जी।
दोनों काम करेंगे हम लोग, ये तो शुरुआत है, हम आपसे बार बार कह रहे हैं, अभी बहुत आगे तक जाना है हम लोगों को। ठीक है आशीष चलिए।
जी सर सर ये अ, जो कल क्लास होगी हमारी अ, ये लास्ट क्लास होगी या अ, इसके बाद रहेगा सर?
आ, कल वाली कल डिसाइड करते हैं, लगेगा कि नहीं एक Session और लेना जरूरी है तो फिर एक Session और लेंगे।
क्योंकि फर्स्ट सर हमारा फर्स्ट में हो नहीं पाया था ना, जो दो वीक का आपने एक साथ ही ले लिया था, इसलिए वो प्रॉब्लम आ
हम्म, हमें अच्छे से याद है, वो शुरुआत में थोड़ा सा वो इशू हुआ था।
तो फर्स्ट में फर्स्ट वीक में तो सर सारे असल जा रहे थे, जो भी ट्रेड लगाते थे वही चला जाता था, लेकिन लास्ट वीक में काफी अच्छा रहा है बहुत।
लास्ट वीक तो बेटर हुआ था।
हाँ अभी ला- ये वीक भी सर बहुत अच्छा रहा।
लास्ट वीक, लास्ट वीक अच्छा हुआ था, इस वीक भी ठीक ही हुआ होगा।
और सर एक बात और बता दीजिए।
हम्म।
जी हाँ ये वीक सर अ, सर राइट टाइम क्या है सर आपको कॉल करने का? क्योंकि वो सर माइंड मतलब ये लगता है आपको कॉल करने से पहले कि कहीं डिस्टर्ब तो नहीं कर रहे हैं आप।
हमें कर लिया करो आशीष, आज भी शायद आपका कॉल आया था मेरे पास।
नहीं आज आज नहीं आया था सर, कल किया था।
आज नहीं आया था, कल किया था आपने। तो कॉल कर लिया करो, अगर हम अवेलेबल होंगे तो ठीक है, वरना फिर हम आपको मैसेज कर देंगे। ऐसा कुछ फिक्स टाइम नहीं बता सकते कितने से इतने कर लो, हम बैठे हैं सिर्फ आपसे बात कर लेंगे।
ठीक
तो बिजी रहते हैं, काम कुछ ना कुछ काम हाथ में रहता ही है।
ठीक।
तो आप कॉल कर लिया कर लिया करो, अगर नहीं हम उठा पाएंगे या बिजी रहेंगे तो फिर बाद में बात कर लेंगे।
ठीक है, thank you, thank you so much.
ठीक, okay. अश्रु, अश्रु कहिए।
हेलो।
जी हाँ, नमस्कार।
हाँ, नमस्कार सर। आ, आ, सर लास्ट का क्लास में हम लोग जैसे आपने रेक्स फॉर्मेशन के बारे में बताया था।
हम्म हम्म
आ, रेक्स फॉर्मेशन में सर आ, मेरा एक ऑब्जर्वेशन है, मैं कुछ मतलब चार्ट्स को ऐसे एनालिसिस कर रहा था।
हम्म
तो आ, जैसे इंट्राडे के लिए हम लोग फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में हम लोग अगर रेक्स ढूंढ रहे हैं हम लोग पॉइंट ऑफ एक्शन के आसपास में, तो वो वो, मान लीजिए फाइव मिनट्स के टाइम फ्रेम में वो एक प्रॉपर रेक्स फॉर्मेशन नहीं दिख रहा, लेकिन वो थ्री मिनट्स में दिख जाता है, या फिर वन मिनट के चार्ट दिख जाता है, या फिर पंद्रह मिनट में हो सकता है दिख जाता है।
हम्म हम्म हम्म, नहीं। हम्म हम्म।
तो उस एनालिसिस के हिसाब से हम लोग का जो स्टॉप लॉस या फिर वो टारगेट, कभी कभार स्टॉप लॉस बहुत बड़ा हो जाता है मतलब एनालिसिस के हिसाब से। तो उस चीज में हम लोग क्या कर सकते हैं, हम जिस टाइम फ्रेम में हम लोग का फॉर्मेशन सही बन रहा है उसको मान के चलेंगे, या फिर हम लोग अपना टाइम फ्रेम के साथ थोड़ा स्ट्रिक्ट रहेंगे कि फाइव मिनट्स में।
टाइम फ्रेम को बिल टाइम फ्रेम को बिल्कुल भी डिस्टर्ब मत किया करिए। ऐसा हम लोग बहुत रेयर केस में करते हैं कि बहुत low to low time frame पर चले गए।
okay okay.
फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर अगर आपको सेटिस्फाई कर रहे हैं प्राइस एक्शंस तो काम करोगे, ज़बरदस्ती के काम नहीं करोगे। थ्री मिनट्स के टाइम फ्रेम पर चले, हाँ यहाँ तो बड़ा अच्छा दिख रहा है, चलो यहाँ कर लेते हैं। थ्री मिनट पर नहीं मिला, अच्छा एक मिनट के टाइम फ्रेम पर चलते हैं, हाँ यहाँ अच्छा चल रहा है, यहाँ कर लेते हैं। पता है ऐसे में क्या होता है, मान लो जब तक आपको प्रॉफिट हो रहा था तो ठीक है, अगर आपको लॉस हुआ तो सबसे पहले मन में एक ही ख्याल आता है कि यार पाँच मिनट पर तो कंफर्मेशन थी ही नहीं, हमने क्यों ट्रेड किया।
अच्छा हाँ हाँ, वो चीज़ तो आता ही है।
तो इसीलिए ऐसी चीजें या नए एक्सपेरिमेंट मत करो, या करने के बाद में आपको ये लगे कि खुद पर पछतावा हो, जान रहे थे कि गलत है फिर भी हमने किया।
Okay okay sir, thank you sir. और एक चीज़ सर पूछना था, अ, जैसे अभी मतलब कुछ दिनों से मार्केट जैसे नीचे डाउन चला जा रहा है, अ, तो मतलब लॉन्ग टर्म में आपका मतलब एक्सपीरियंस क्या है, अगर मार्केट मतलब अ, कोई एक नेगेटिव सेंटीमेंट में है या फिर।
Life time high, life time high लगेगा।
अच्छा, तो क्योंकि सर वो जो अ, मतलब हम लोग अगर technical analysis के हिसाब से जाते हैं तो फिर मतलब वो चीज़ कुछ जैसे नेगेटिव सेंटीमेंट के टाइम वो technical analysis मतलब सही जाता नहीं है हम लोग का एनालिसिस, मतलब हम स्टॉप लॉस हिट हो जाता है, मतलब एनालिसिस गलत चला जाता है।
हम्म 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 हम्म।
तो लॉन्ग टर्म में मतलब क्या है, मतलब वो चीज़ मार्केट कंप्लीटली न्यूज़ या फिर उस चीज़ पे डिपेंडेंट है, या फिर technical analysis एक बहुत सक्सेसफुल चीज़ है मतलब लॉन्ग टर्म में।
लॉन्ग टर्म के लिए तो न्यूज़ या न्यूज़ से ज़्यादा जो फंडामेंटल्स हैं वो ज़रूरी होते हैं। अभी ऑयल्स को लेकर के हम्म कहिए।
मतलब ये जो जैसे हम। ओके। अ, नहीं सर, वही वही चीज़ पूछना था।
हम्म
अ, बाकी सर अ, जो वी एस से टू फॉर्मेशन के बारे में आपने बताया था, अ, उसके पीछे सर अ, मतलब अ, क्या अ, मतलब उसमें लॉजिक क्या है थोड़ा सा हम्म, बताएंगे क्या मतलब वो कैसे आ, वो pivot point pivot point decide होता है उससे।
हम्म। स्विंग मिलता है, स्विंग मिलता है। हम्म, पिवट पिवट पॉइंट्स सब नहीं। जैसे ये देखो फॉर्मेशन दिख रही है आपको,
हाँ हाँ ये फॉर्मेशन दिख रही।
अब इसमें क्या है, आपको स्विंग मिल जाएगा एक, और ये काफ़ी स्ट्रांग स्विंग होता है।
अच्छा स्विंग हाई स्विंग लो मिलेगा।
हाँ, वॉल्यूम्स बढ़ रही हैं ऊपर की तरफ, एक के बाद में एक वॉल्यूम्स, मतलब कि जो स्ट्रेंथ है प्राइस के नीचे की तरफ आने की वो ज़्यादा है।
ओके हाँ
आप यहाँ पर देखो, जैसे यहाँ पर स्ट्रेंथ जो थी वो कम थी, यहाँ पर भी देखो स्ट्रेंथ कम थी, ये जो स्ट्रेंथ है ये ज़्यादा है।
हम्म,
इसके जस्ट बाद देखो एक ग्रीन कैंडल फॉर्म हो गई, स्ट्रांगली प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा था और गिरते गिरते प्राइस हमारा ऊपर की तरफ चला गया। तो हम ये मान सकते हैं कि यहाँ पर जो सपोर्ट बना ना, ये काफ़ी स्ट्रांग सपोर्ट है। अगर ये टूटा तो मार्केट फिर नीचे।
अच्छा ठीक ठीक है सर ये मतलब मैं तो अभी नया नया मतलब ज़्यादा लर्निंग नहीं हुआ है तो ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगा धीरे धीरे।
इस
ओके सर इतना ही था thank you sir.
Rajneesh mic mute कीजिए अपना।
नमस्कार सर। सर ये वीएसएस से रिलेटेड ही पहले तो मैं क्वेश्चन कर लेता हूँ।
हम्म हम्म
जैसे आपने बताया था कि ये तीन कैंडल का जो फॉर्मेशन होगा, चौथी कैंडल का कुछ फिक्स फॉर्मेशन होता है, कुछ ऐसा शायद आपने कहा था कुछ कि आगे।
आज देखो नॉर्मल क्वेश्चन आंसर है तो वो हम डिस्कस नहीं करेंगे, ये बता देंगे किसी किसी दिन बताएंगे, या चलिए कल ही बता देंगे आपको।
ठीक है सर। अ, एक और चीज सर, अ, मैं ए, जैसे स्टॉक है उससे रिलेटेड हम सेक्टोरियल एनालिसिस कैसे कर सकते हैं?
मत जाइए उधर,
क्योंकि सर अ, करना ठीक नहीं रहेगा।
सॉरी।
मैं कह रहा हूँ आपने कहा उधर मत जाइए, मैंने कहा कि अगर इसको को मतलब हम कोरिलेट करते हैं तो वो ठीक नहीं रहेगा।
हाँ, करीब तीन साल चार साल हमने यही काम किया है, अभी भी करते हैं, ऐसा नहीं है।
अच्छा हम्म,
दस ट्रेड एग्जीक्यूट करें तो हम एक में ऐसा काम कर लेते हैं, वो भी एक वो ट्रेड होता है जब बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन हमको होती है।
हम्म,
चार साल तक काम करने के बाद में हमको ये समझ में आया कि इससे कुछ बहुत खास फायदा होता नहीं है सिवाय कंफ्यूजन के। अगर टाटा स्टील को ऊपर जाना है तो वो ऊपर जाएगा, भले ही मेटल सेक्टर पूरे दिन नीचे गिरे।
हम्म।
अब हम टाटा स्टील को बाई करने के लिए बैठे और मेटल सेक्टर से अगर बाइंग के कोई कंफर्मेशन नहीं मिले तो फिर आप टाटा स्टील को बाई नहीं करोगे और आखिरी में लगेगा कि क्यों बाई नहीं किया। अगर स्टॉक बोल रहा है बाई तो बाई कर लो उसको, एसएल जाए चला जाए, कोई बात नहीं।
अच्छा सर, इनका इम्पैक्ट निफ, निफ्टी का भी इम्पैक्ट आता है स्टॉकों में, नॉर्मल स्टॉकों में?
बहुत आता है, देखो इसके बहुत अच्छे अच्छे लॉजिक हम आपको बता देंगे। H D F C bank नीचे गिर रहा है, निफ्टी फिफ्टी भी नीचे गिरेगा, रिलायंस भी नीचे गिरेगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट कुछ नहीं होता।
हम्म, हम्म, हम्म,
आईसीआईसीआई बैंक, क्योंकि अभी तो पूरी ही मार्केट लगभग लगभग नीचे गिर रही है, निफ्टी फिफ्टी गिरी है ना, उसी में देखना उसी सेम डे में ही कोई पांच टॉप गेनर होते, पांच टॉप लूजर्स होते।
हम्म, हम्म, हम्म,
अगर निफ्टी के गिरने से बाकी सारे स्टॉक्स गिरे तो फिर वो टॉप गेनर आए कैसे?
हाँ बिल्कुल
समझ रहे हैं ना हम किस डायरेक्शन में लेके जाना चाहते हैं।
अच्छा अ, एक चीज और, एक क्वेश्चन और पूछूंगा मैं सर।
जैसे कि मान के चलिए मार्केट गिर निफ्टी गिर रहा है, लेकिन हमारे को बाय की पोजीशन मिल रही है, तो क्या उसको लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए?
हाँ हाँ, बिल्कुल लेंगे, ले लेंगे हम। अगर स्टॉक हमको बाइंग की कंफर्मेशंस दे रहा है तो फिर हम बिल्कुल करेंगे।
हाँ जी।
हमें उसके अंदर सिर्फ देखो, ऐसा नहीं होता है कि हमें पर्टिकुलर कोई स्टॉक है बाई करना, जैसे एंजल वन में बाई करना है, बाई करना है अलग बात हो गई, बाई दिख रहा है हम बाई करेंगे ये अलग बात हो गई।
कंफर्मेशन।
दोनों में पहले तो हमारा ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन जरूरी होना चाहिए। जैसे यहाँ पर डिक्रीजिंग क्लोज बनने, अगले दिन क्या करना है, सेल करना है। अब हम फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर आ जाएंगे। अच्छा, फाइव मिनट के टाइम फ्रेम पर हमको हमारे लेवल के पास से ही एंट्री के, शॉर्ट एंट्री के कंफर्मेशन चाहिए। अगर मिले तो हम शॉर्ट कर देंगे, भले निफ्टी फिफ्टी लाइफ टाइम हाई पर जा रहा हो, हमसे मतलब नहीं। हम जो चीज़ देखना चाह रहे थे एंजल वन के अंदर, हम शॉर्ट करना चाह रहे थे। एंजल वन ने अपने लेवल पर सपोर्ट क्रिएट किए, सपोर्ट को ब्रेक किया, वॉल्यूम्स के साथ में हमारी फॉर्मेशंस बने, हम अपना स्टॉप लॉस लगाएंगे, ट्रेड एग्जीक्यूट कर देंगे, ऐसे चल जाएगा, चला जाए, सिंपल सी चीज।
तो मतलब सर ऐसा नहीं है, हमने अगर मान के चलिए कुछ स्टॉक निकाले बाय साइड के, उस दिन मार्केट का इम्पैक्ट किधर का भी है तो, लेकिन हम बा- अगर बाहर को पोजीशन मिल रही है और कंफर्मेशन मिल रही है तो हमें ट्रेड कर देना चाहिए, सोचना नहीं।
इस हम्म हम्म क्यों करना है, क्यों करना है ये सब? मान लो उस दिन बाई के लिए आपके पास कोई स्टॉक्स है ही नहीं और कोई स्टॉक ऊपर जाए तो क्यों ही बाई करना है हमको उसके अंदर?
हम्म,
हाँ, पहले से मेरे पास कोई स्टॉक है जिसको हमें बाई करना था, वो ऊपर की तरफ जा रहा है, आपको एक्स्ट्रा कंफर्मेशन चाहिए, चले जाओ आप निफ्टी के पास।
हम्म, हम्म,
अगर निफ्टी भी रेजिस्टेंस ब्रेक कर रहा है और आपका वो स्टॉक भी अपसाइड की तरफ जा रहा है तो फिर आप बाई कर लो। अब हमें करना है सेल, निफ्टी जा रहा है ऊपर की तरफ।
हम्म, हम्म,
अब जो चीज हम देखना चाह रहे हैं एंजल वन के अंदर या कोई भी स्टॉक हो, रिलायंस को हमें शॉर्ट करना है, रिलायंस नीचे गिर रहा है, उसने सपोर्ट भी बनाया, हमको एंट्री के कंफर्मेशन भी दी, 945 भी नीचे की तरफ टूट गया, 915 भी नीचे की तरफ टूट गया, डबल बेरिश या डबल बुलिश जो फॉर्मेशंस बने उन्होंने, उन्होंने जो सपोर्ट्स बनाए वो सपोर्ट्स भी नीचे की तरफ टूट गए। हम शॉर्ट क्यों ना करें, क्योंकि निफ्टी ऊपर जा रही है तो हम शॉर्ट ही नहीं करेंगे।
हम्म,
हमको हमारे सेटअप्स दिख रहे हैं, हम शॉर्ट कर देंगे। हाँ, अगर हम ऐसी कुछ स्ट्रेटजी या ऐसा कोई सिस्टम हम आपको बताएं जिसमें निफ्टी फिफ्टी, सेक्टर, स्टॉक तीनों मिला करके अगर हमने आपसे कहा हो कि नहीं ऐसे ही ट्रेड करना तो फिर आप ट्रेड करो, ऐसा तो कुछ हमने सिस्टम आपको बताया ही नहीं
नहीं
है ना। कभी हमने कहा कि आप टाटा स्टील को ट्रेड करने से पहले मेटल सेक्टर देखो।
नहीं सर, वो मैं इस वजह से पूछ रहा हूँ कि जैसे अपोजिट लगता है ना, उस दिन मेरा एक दिन स्टॉप लॉस सेट हुआ था, तो मैं इसी चक्कर में आपसे पूछ रहा हूँ क्या वो गलत किया या सही।
हम्म। जाने दीजिए ना, जाने दीजिए, जाने दीजिए, जेन्युइन स्टॉप लॉस मान के चलिए आगे बढ़िए, उसको छोड़ दीजिए, उस फालतू में ओवर एनालिसिस करके द- माथा खराब नहीं करना है।
हाँ। ठीक।
एक ट्रेड के लिए आप लॉजिक निकाल लोगे, अच्छा निफ्टी ऊपर जा रही तो इसलिए ऐसे हिट हो गया, फिर अगले दिन आ जाओ, निफ्टी ऊपर जा रही है, वो स्टॉक नीचे गिरता चला जा रहा है, अब क्या लॉजिक लगाओगे आप, है ना?
ठीक। हम्म, हम्म,
अब तो बैठे हो फिर आप, ये प्रैक्टिकल बातें हैं। अब हम लॉजिक समझाने बैठेंगे ना तो फिर बहुत अच्छे अच्छे लॉजिक्स हम आपको बताएंगे,
हाँ हाँ सर। हम्म।
हम नहीं, हमसे अच्छे लॉजिक्स आप नहीं लगा पाओगे, लेकिन प्रैक्टिकल चीज़ें वो अपनी जगह पर हैं।
तो सर समझ रहा हूँ। मैंने
तो जो सिस्टम आपसे बोल रहा है शॉर्ट तो शॉर्ट कर दो, असल जाए ठीक है कोई बात नहीं, हम देख लेंगे। सिस्टम के अकॉर्डिंग अगर कोई स्टॉक शॉर्ट हो रहा है तो आप शॉर्ट कर दोगे, बाई हो रहा है तो बाई कर दोगे, खत्म बात। बहुत रेयर केस में देखो ऐसा होता है कि फिर हम सेक्टर को जा करके देख, तरीके तो हमने सारे बताया ना आपको। आप ये नहीं कह सकते कि निफ्टी फिफ्टी की मार्किंग कैसे करेंगे सेक्टर्स की, जैसे निफ्टी फिफ्टी की मार्किंग्स होती है ना, एक वीडियो हमने आपको शेयर किया है, आ, उसका टाइटल क्या था, बीएमआई और सेक्टर्स, ब्रॉड मार्केट इंडाइसेस और सेक्टर्स की मार्किंग कैसे की जाती है, उस वीडियो के अंदर हमने बहुत अच्छे से बताया है।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो बताई सारी चीजें देखो, ये नहीं आ, मतलब ये आप एक्सक्यूज नहीं दे सकते कि हमको तो बताया ही नहीं कि मार्किंग कैसे होगी और लेवल्स कैसे ड्रॉ करें, सारी चीजें बताई हैं।
हम्म। हम्म।
लेकिन प्रैक्टिकल मार्केट में आओगे ना तो उस चीज़ को अवॉइड करो और रेयर केस में उनका यूज करो कि जब बहुत कंफ्यूजन हो। स्टॉक्स में देखो सपोर्ट्स के कंफर्मेशन हमें नहीं मिल पा रहे, एंट्री के कंफर्मेशन नहीं मिल रहे, लेकिन लग रहा है कि यार ये तो गिर जाएगा क्योंकि डे टाइम फ्रेम के एरिया के पास में।
हम्म।
सर देखो जब सेक्टर क्या कर रहा है, हाँ सेक्टर तो नीचे जा रहा है, ओके छोटा सा कंफर्मेशन लेकर के हम काम कर देंगे।
हम्म।
अब उसको आदत बना लोगे तो दिक्कत है, फिर तो कंफ्यूज हो जाओगे आप।
हम्म, हम्म,
एक तो वैसे ही ट्रेड कम मिल रहे हैं, ऊपर से आपने और उसके ऊपर मल्टी कंफर्मेशन और मल्टी और मल्टी कंफर्मेशन लगा ली और ट्रेड खत्म हो गए, बैठे रह जाओ फिर आप अपने इंटरनेट का बिल दो, सिर्फ ट्रेड तो नहीं मिलेंगे आपको।
हाँ जी।
और गारंटी है क्या कि आप निफ्टी को सेक्टर को साथ में अगर स्टॉक्स को को रिलेट करके ट्रेड करोगे तो ऐसे स्टॉप लॉस नहीं लगाओगे। अगर ऐसी गारंटी आप दे रहे हो तो फिर आज से या कल से हम जो भी ट्रेड एग्जीक्यूट करेंगे उस सेक्टर के साथ काम करेंगे बैठ के।
हम्म,
आप चाहे जितनी एनालिसिस कर लो, चाहे जितने कंफर्मेशन ले लो, स्टॉप लॉस तो लगा करके ही काम करेंगे ना हम लोग, मतलब कैसे जाने के चांसेस तो तब भी है,
बिल्कुल सही। हाँ जी।
तो क्यों फालतू में उसके अंदर एनालिसिस को अपना और हाइपर लेवल तक पहुंचा दें। जो काम सिंपल वे में हो सकता है वो होगा, मार्केट को जो करना वो करेगी।
ठीक है, बिल्कुल सही।
डे हाई डे लो 915 325, ये हमने बताया ना आपको,
हम्म।
मार्किंग होती है, चार एरियाज हमारे निकलते हैं, इन चार एरियाज पर हम लोग टाइम फ्रेम कौन से यूज करते हैं, कि स्पेसिफिक टाइम फ्रेम हमने आपको बताया, वही सेम मेथड अपना उस पर लगता है, सेक्टर पर लगता है।
हम्म। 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 हम्म,
तो ट्रेंडिंग है, साइड पे है, डाउन ट्रेंड में, अप ट्रेंड में, सारी चीजें आपको मालूम है।
हम्म,
एनालिसिस प्रॉपर वही होगी, उसका यूज कम करना, बहुत ज्यादा उसके पीछे हाथ धो करके मत पड़ जाना, ठीक है रजनीश?
ठीक ठीक है, हाँ ठीक है।
हम्म, ओके।
Thank you.
शेख साहब, माइक।
नहीं है।
गुड इवनिंग शेख साहब, कहिए।
तो अ, सबके सवाल सुन के मैं अपने सवाल तो भूल ही गया हूँ।
ओ,
और एक्चुअली स्टार्टिंग में जो कुछ आपने बोला था वीडियो के स्टार्टिंग में, जो लेक्चर अभी स्टार्ट हुआ, तो वो मैंने मिस कर दिया था, आपने कुछ जो बोला।
हम्म,
तो ये जो आज क्वेश्चन आंसर Session है, मतलब ये किस रिगार्डिंग, किस चीज के लिए जो वीडियोस वगैरह आपने हमको दिए हैं?
नहीं नहीं नहीं, स्पेसिफिक पॉइंट्स नहीं है क्वेश्चन आंसर के लिए। अगर आपको कुछ भी क्वेश्चन हो आप पूछ सकते हो, ओपन डिस्कशन है ये।
तो जैसे सर मैं पूछा था आपने जो, ठीक है, जो आपने जो अब तक हमको वीडियोस शेयर किए हैं, क्योंकि मैं अभी बहुत रिसेंटली ज्वाइन हुआ हूँ, तो पाँच अक्टूबर के बैच से ही हूँ।
बस आप किसी फॉर्मेशन वगैरह के नाम मत लीजिएगा। हम्म
तो उसमें आपने जो एक पैटर्न स्टार्टिंग में दिया कि पहले वन आवर पर प्रैक्टिस करना है, फिर उसके बाद में आपने जो दिया था वो उसमें था कि अ, पहले वीकली, फिर डेली, फिर फोर आवर, फिर वन आवर।
हम्म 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 हम्म
तो इसमें मैं सर कंफ्यूज इसमें ये हो गया मैं कि आपने पहले जो हमको प्रैक्टिस करने का था वो वन आवर की की है, तो वो एक तो प्रैक्टिस में ये चीज़ समझ में नहीं आई मुझे कि वो प्रैक्टिस में जो शेयर जो भी स्टॉक हमको मार्किंग के लिए देखने हैं वो एफ एन ओ के स्टॉक होने चाहिए खाली या नॉन एफ एन ओ के भी चलेंगे।
हम्म
दूसरा, जब हमने मार्किंग वन आवर की कर ली है उसके बाद में हम वीकली की मार्किंग कर रहे हैं तो वो उसके साथ में मैच नहीं हो रही।
एफएनओ का हम्म
तो पहले आवरली मार्किंग होनी थी या पहले वीकली से स्टार्ट करना था, ये मैं थोड़ा कंफ्यूज हो गया।
हम्म,
मैंने आपको दो तीन बार कॉल भी किया पर आप बिजी थे शायद।
हम्म। आ, शुरुआत हमेशा हम लोग हायर टाइम फ्रेम से ही करेंगे। जैसे यहाँ पर देख लो वीकली टाइम फ्रेम है ना, वीकली से शुरुआत करेंगे। मान के चलिए कि जैसे फोर आवर टाइम फ्रेम है, तो फोर आवर टाइम फ्रेम पर हमने एक एरिया अपना निकाल लिया। अब आप आ जाओ simply one hour time frame पर। वन आवर टाइम फ्रेम पर भी हमको सारी चीज़ें बिल्कुल स्थिर दिखाई पड़ रही हैं। अब हम लोग आ जाते हैं अपने एक्टिविटी में जिसके ऊपर करनी like fifteen minutes time frame. अब फिफ्टीन मिनट्स के टाइम फ्रेम पर आ गए। देखो तीनों ही टाइम फ्रेम जो अभी हमने ऊपर से नीचे की तरफ लेकर के गए हैं, वहां पर देखो आपको सेम दिख रही होंगी या कॉमन चीज दिख रही होंगी, प्राइस हमारा वहीं से रिजेक्ट हो रहा है बार बार, है ना, उसी सेम जगह से प्राइस हमारा रिजेक्ट हो रहा है। यही सेम कॉन्सेप्ट होता है वीकली, डेली, फोर आवर, क्या था, वीकली, डेली, फोर आवर और वन आवर। ये चार टाइम फ्रेम्स हमने आपको बताए थे।
वन।
चारों में ही हमें सेम चीजें चाहिए। अब मान लीजिए वीकली पर तो यहाँ पर आ गया, लेकिन हो सकता है डे टाइम फ्रेम पर प्राइस कुछ इस तरह का मूव करे। हमें कैसा चाहिए ऐसा। हो सकता है डे पर तो ऐसा कर दिया है, लेकिन फोर आवर टाइम फ्रेम पर जैसे बढ़ेंगे ना तो हो सकता है कि यहाँ पर जो हमें विक्स दिख रहे हैं ऊपर की तरफ, यहाँ पर एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रॉन्ग कैंडल्स क्लोज हो। हमें क्या चाहिए, अगर यहाँ हो गया ना तो आवरली टाइम फ्रेम पर आकर के हम लोग काम कर देंगे इस तरह से, जैसे अभी हमने एग्जांपल दिया।
अब इसमें जैसे आपने ये सर आपने जो एग्जांपल दिया उसमें कुछ चार्ट मेरे सामने ऐसे भी आए कि उसमें अ, जैसे वो जो चीज सपोर्ट थी वो काफी टाइम तक सपोर्ट के लिए वो मार्किंग अच्छी थी, बट उसके बाद में वो सपोर्ट ब्रेक करके वो एज अ रेजिस्टेंट भी काम करने लगी, फिर दोबारा से उसने रेजिस्टेंट तोड़ा अपना और वो नीचे सपोर्ट।
हम्म।
आप समझे मैं किस तरह बता रहा हूँ?
हाँ, हम बहुत अच्छे समझ।
तो ये ऐसा, तो ऐसे जो है वो ऐसे मार्किंग भी सही है।
देखिए जैसे ये रेजिस्टेंस था,
हाँ,
ये रेजिस्टेंस है, प्राइस यहाँ पर आया, इसने सब रेजिस्टेंस को ब्रेक करके यहाँ पर बना दिया सपोर्ट, है ना, और फिर सपोर्ट को तोड़ के रेजिस्टेंस बना दिया।
करेक्ट करेक्ट करेक्ट।
तो यहाँ पर सेंटर में क्या है, सेंटर में ये लाइन है।
ये ये अपना पीओआई बन गया।
क्या हम लोग ये मान सकते हैं कि अगर हम इस जगह से बाई या इस जगह से सेल करें तो ज्यादा हम लोगों के लिए अपॉर्चुनिटीज होंगी?
हम्म।
प्राइस तो हो सकता है यहाँ से ऊपर भी चला जाए, फिर से वापस से नीचे की तरफ आ जाए। अगर हमारे लेवल सही काम कर रहा है तो ठीक है, लेवल्स ने अपना काम कर दिया, फिर बहुत ज़्यादा इसके ऊपर वो नहीं करना है।
लेवल्स ऐसे ही करते हैं, हमेशा ऐसे ही करते हैं, रेजिस्टेंस को ब्रेक करके सपोर्ट बना देंगे, सपोर्ट को ब्रेक करके रेजिस्टेंस बना देंगे।
अच्छा, इसमें सर एक सवाल और था, थोड़ा लेवल से थोड़ा शायद हटके, कि मैं पहले एक्चुअली एफ एन ओ करता था मैं मैं तो उसमें मतलब कोई सा ऐसा ये नहीं रहा कि जो मैंने शायद ना किया हो कि ये मैं हो गया, और अपना जो रिट्रेसमेंट का ये होता है ये भी मैंने किया।
हम्म हम्म हम्म
तो अभी कभी कभी क्या होता है कि मैं स्टॉक वगैरह परचेस करना होता है ना, तो वो मैं एफ एन ओ में नहीं करके और मैं स्विंग में वो शेयर परचेस करता हूँ जो कि रिट्रेसमेंट पे होते हैं।
हम्म
तो अभी इसमें होता है कि कई बार तो मैं अ, जैसे कोई शेयर मैंने खरीदा, मो- कल खरीदा था और आज वो अच्छा उसका जो है ना उसमें अच्छा ऊपर हो गया, वो नौ साढ़े नौ दस बजे तक ही अच्छा उसमें प्रॉफिट मिल गया, तो मैं उसका स्विंग सेल करके मैं वेट करता हूँ कि वो अपना रिट्रेसमेंट जब करेगा तो वहां से मैं उसका, अगर वो एफ एन स्टॉक होता है तो मैं उसका कोई सी पी जो होता है वो मैं ऐसा करता हूँ।
हम्म हम्म
तो क्या ऐसा करना सही हो सही है क्या?
हम्म, हम्म, मत
क्योंकि अभी मैं बहुत ज्यादा टाइम नहीं हुआ मुझे ऐसा करते हुए।
मत किया करिए ऐसा, वरना आप अ, इस केस में पता है ज़्यादातर क्या होता है, आया हुआ प्रॉफिट लॉस में कन्वर्ट हो जाता है। कैश सेगमेंट्स के एफएनओ के स्टॉक्स के तो मार्केट खुली, खुलते ही भाग गए। जिन स्टॉक्स की आप बात कर रहे हो उनके प्राइस एक्शंस कुछ इस तरह के बनते हैं। मार्केट खुली, यहाँ गई, आप तो एग्जिट हो गए, फिर ये पड़ी रहती है साइडवे, फिर पूरे दिन साइडवे पड़ी रहेगी। ऐसा ही करते हैं, eighty to ninety percent stocks ऐसा ही करते हैं। मॉर्निंग में अगर उन्होंने कोई बड़ा मूव दिखाया तो फिर पूरे दिन साइड में पड़े रहते हैं। तो ऐसे में आप चाहे कॉल बाई करो चाहे पुट बाई करो, थीटा डी के होगा, पूरा पैसा चला जाएगा इसके अंदर आपका। ऐसा होता है, फिर हम कुछ भी बोल रहे हैं।
मैं ऐसा मैं अभी तक तो शायद मेरे साथ नहीं हुआ, बट अभी आप ऐसा बोल रहे हैं तो एफ एन ओ में तो वो हो जाता है डीके, उसको तो मैं जानता हूँ, बट ये अभी कुछ दिनों से ही मैंने किया था, तो मैं आपसे डिस्कस कर।
हाँ, हाँ। ऐसा मत करिएगा। पिछले अगर कुछ दिनों से आप करो तो आपको पता होगा कि मार्केट अभी थोड़ा सा गिर रही है, जब गिर रही तो लगातार ही गिरती है,
जी जी
है, तो उसमें तो मूव मिल जाएगा, लेकिन जब मार्केट भी अपने असली रंग में आएगी तो लेके चली जाएगी।
जी।
अगर कोई स्टॉक देखो, सभी लोग इस बात सुनिए, आ, ब- शेख साहब, अगर हमने कोई स्टॉक उठाया कि हमें इसके अंदर कम से कम दस परसेंट का मूव कैच करना है, मार्केट खोलते ही अगर आपको दो चार परसेंट पाँच परसेंट मिल गया तो क्यों निकल रहे हो उसके अंदर? जब तक दस परसेंट ना मिल जाए लेकर के मत निकला करो। कॉल या पुट इसका सवाल ही पैदा नहीं होता। उसको तब तक होल्ड करो जब तक टारगेट नहीं मिल जा रहा है, या तो टारगेट, नहीं तो फिर हमने स्विंग के नीचे जो स्टॉप लॉस अपना लगाया है वो एसएल लेकर के हम बाहर चले जाएंगे। टारगेट पूरा लो, वरना पता क्या होगा, स्टॉप लॉस तो हम पूरा दे रहे हैं और टारगेट पूरा ले नहीं रहे, तो घुमा फिरा के बाद फिर वही जीरो पे अटक आकर के अटक जाएगी। और ऊपर से आप कर रहे हो कॉल पुट तो फिर जेब से पैसा देना पड़ेगा। मार्केट नहीं चल रही होती है, सैटरडे संडे की छुट्टी रहती है, तो बीस तरह की स्ट्रेटजीज दिमाग में आती है, मंडे से ऐसे काम करें, आपकी देख लेना मंडे से ऐसे काम करेंगे। पूरे पूरे दिन बैठे रहते थे हम, घर पे सबसे ऊपर टॉप पर जहाँ पर पानी की ब- वो लगी रहती पानी की टंकी, बैठ जाते थे वहीं पर पूरे दिन, पूरे पूरे दिन हल्की सी छांव रहती थी, फर्क नहीं पड़ता। मतलब इतना दिमाग में इतना प्रेशर, इतनी टेंशन और एक्साइटमेंट भी है, उसी में डिप्रेशन भी है, समझ नहीं सकते। मेंटली प्रेशर जो एक ट्रेडर झेलता है ना, वो दुनिया का कोई भी सेगमेंट नहीं झेलता होगा मेरे कितने ख्याल से। हर प्रोफेशन के अपने अपने अलग अलग देखो प्लस माइनस पॉइंट होते हैं, लेकिन अभी तक हम जहाँ तक पहुंच पाए हैं, जितना मेंटल प्रेशर हमने झेला है इस फील्ड में आने के बाद, इससे पहले हम जहाँ काम करते थे छोटा मोटा काम, जैसे पढ़ाई कर रहे हैं तो दिन में हमें कुछ और करना पड़ा, तो उसमें भी हमने इतना प्रेशर नहीं झेला।
जी बिल्कुल, ये तो हमने झेला है। हम्म,
तो क्या तो धूप, क्या छाँव, क्या आंधी, क्या बरसात, कुछ नहीं, बैठे हैं तो बैठे हैं। बस यही सोच रहे हैं सैटरडे संडे को मंडे को ऐसे काम करेंगे। और जहाँ मार्केट को मंडे खुली तो मंडे की शाम फिर से वही टंकी पे बैठे, फिर अरे बताओ फिर ऐसी तैसी हो गई। हाँ, यही होता है। तो अभी जो आप कॉल पुट और ये सब करो ना, ये सारी चीज़ें तभी आती दिमाग में जब आप खाली बैठोगे तो दिमाग में आती हैं, अरे ऐसा भी तो कर सकते हैं। मार्केट खुली, पाँच छः परसेंट मिला लेके निकल गए, और उसके बाद में काम करेंगे, कॉल बाई कर लेंगे, क्योंकि वो तो ट्रेंडिंग ही है, नीचे आएगी नहीं, कुछ तो पैसा लेके जाएंगे। ठीक है, बहुत अच्छा है। आपको लगेगा कि मार्केट अभी बंद ही क्यों है, तुरंत खुले तुरंत हम ये काम करें, तो खुलने दो मार्केट को। आप पाँच दिन, हफ्ते भर, दस दिन काम करो, फिर अपने असली रंग में जब मार्केट आएगी तो फिर से वही होने लगता है। मॉरल ऑफ द स्टोरी, जो सिंपल सेटअप है ना उसको फॉलो करते हुए काम करो। एक बार ट्रेड एग्जीक्यूट कर दिया, ओवर एनालिसिस नहीं करनी, या तो टारगेट या स्टॉप लॉस। और फिर से हम बोल रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल बात हम आपसे कर रहे हैं, बहुत प्रैक्टिकल बात
हम्म,
है ना। अभी हम समझा रहे हैं, ठीक है, बहुत आप एग्री कर रहे हो, सब कर रहे हो, वरना अभी अगर नहीं समझे, जब मार्केट समझाएगी तो बहुत बुरा समझाती है, फिर हो सकता है वो भगा ही दे, फिर आप वापस ही ना आ पाओ।
हम्म।
बहुत गंदा मारती है जब मार्केट मारती है तो बहुत पीटती है।
अच्छा सर, एक सवाल और है।
हम्म।
जैसे अ, हम लोग जो इंट्राडे में अभी जो लर्निंग की ये कर रहे हैं,
हम्म।
तो इसमें जो भी हमारी जो ने वो तीन वॉल्यूम के बारे में जो बताया कि जो दोनों एक कलर की होंगी और जो तीसरी होगी वो अलग कलर की होगी और वो सेकंड वाली से छोटी होगी,
हम्म हम्म हम्म।
क्योंकि आपने फॉर्मेशन का नाम लेने मना किया इसलिए मैं फॉर्मेशन नाम नहीं लेता हूँ। तो वो
बी एस एस सेकंड वाला पार्ट जो है।
हाँ सेकंड वाला, हाँ।
हाँ हाँ हाँ।
तो ये इसमें जो थर्ड जो कैंडल बनता है, तो उसके बाद में सपोज जैसे दो ग्रीन बना है और एक रेड बना है, तो फोर्थ जो कैंडल बनेगा उसमें हमें क्या, किस तरफ हमको देखना है कि किस तरफ ट्रेड जाएगा वो?
हम्म, कल बताते हैं इसी ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन जो होगा ना इसका। बाकी ये वाली जो कैंडल आइए कल हम बताते हैं आप इस फॉर्मेशन में थोड़ा सा अब हम चेंज करेंगे ये वाली जो फॉर्मेशन। ठीक है शेख साहब, समझ में आया ना सब कुछ? लास्ट वाला जो आपका क्वेश्चन है उसका आंसर आपको कल मिलेगा।
जी सर।
चलिए एक डिस्कशन हम लोग और करेंगे, फिर क्लास ख़त्म करेंगे आज की। ऋषि माइक अनम्यूट कीजिए अपना।
जी सर, नमस्ते सर।
नमस्कार ऋषि, नमस्कार, कहिए।
सर आ, ये ये जो वी एस ए टू का जो फॉर्मेशन है सर, तो उसमें मान लीजिए कि उसने एक स्विंग बनाया, रेजिस्टेंस बना लिया, फिर उसने उसके ऊपर में उसने क्लोजिंग दे दिया नेक्स्ट डे में।
हम्म हम्म हम्म
मुझे शॉर्ट सेलिंग करना था, उसने अ, ऊपर में उसने ब्रेकआउट करके क्लोजिंग दे दिया, तो नेक्स्ट डे में अगर वो नीचे आता है उसी लेवल से, तो उस पर शॉर्ट सेलिंग कर सकते हैं?
हम्म बिल्कुल कर सकते हैं, लेवल सही करना, इन बिट इन बिटवीन नहीं, इन लेवल्स के पास हंड्रेड परसेंट करोगे आप।
अच्छा, वो वैलिड ही रहेगा ना सर? और जी सर। सर आप ये, ये एक चार्ट खोलिए ना सर, इन, इंडिको वाला उस दिन जो आपने किया था सर, वन डे।
हम्म हम्म
सर इसमें देखिए ये जो सेवन का जो ब्लैक कलर का जो लाइन है जो आपने बोला था वो मदर कैंडल है, जिसका वॉल्यूम भी ब्रेकआउट हुआ था।
हम्म हम्म
अगर मेरे हिसाब से मैं चलता इस समय में तो यहाँ पे मैं तो शॉर्ट सेलिंग ही करता, क्योंकि मदर कैंडल के अंदर पे उम, आ गया था
हम्म
सत्रह तारीख को।
हम्म।
तो मैं तो उम, सात तारीख का हाई से मैं मतलब कि शॉर्ट सेलिंग के लिए सोच रहा था, मतलब कि सोच रहा था, मतलब तो आप।
डिक्रीजिंग था ना यहाँ पे, डिक्रीजिंग लोज बन रहे थे, इस वजह से तो बाई हुआ था ये।
हाँ जी सर। फिर उसके बाद सर आप उसमें आ, टाटा कंज्यूमर में फिर आपने वो उस पे सेल कर दिया था ना सर।
हम्म, वो दूसरा था, वो दूसरा नहीं, वो कंफ्यूजन नहीं था।
तो वो जो बहुत कंफ्यूजन होता है, वो बहुत कंफ्यूजन होता है सर।
देखो उसमें यहाँ पर देखो ब्रेकआउट हो गए हैं, टाटा कंज्यूमर वाले में ब्रेकआउट ही नहीं हुए थे, प्राइस रेंज के अंदर था।
नहीं होता, हाँ सर।
ये ब्रेकआउट हो गया और प्राइस लेवल्स के बाहर है, वो लेवल के अंदर ही है, अभी तक उसके अंदर ब्रेकआउट हुए ही नहीं है, इस वजह से हमने फिर उसको ब्रेकडाउन ट्रेड किया था। ये और वो दोनों कॉन्सेप्ट अलग हैं।
अच्छा सर, अच्छा सर, अच्छा अच्छा अच्छा। हम्म।
ठीक है ऋषि, ठीक ठीक,
जी सर, इतना ही था सर मैं। Thank you sir.
वेलकम। चलिए आज की क्लास हम यहीं पर ख़त्म करते हैं। नेक्स्ट वीक आपको जो काम करना है, जो कॉन्सेप्ट की हम लोग प्रिपरेशन करेंगे, उसका वीडियो हम शेयर करेंगे आपको, अब कल मॉर्निंग में ही शेयर करेंगे। आ, आज की क्लास हम लोग यहीं पर ख़त्म करते हैं। तो कल ट्रेड डिस्कशन होगा, ज्वाइन सभी लोग करना, सब लोग ज्वाइन करोगे। थैंक यू सभी लोगों को। अच्छा, एक हेल्दी डिस्कशन था आज का, मज़ा आया। चलिए कल मिलते हैं हम लोग। गुड नाइट सभी लोगों को, कल मिलते हैं।